काश फिर मिलने की वजह मिल जाए, साथ जितना भी बिताया वो पल मिल जाए। चलो अपनी अपनी आँखें बंद कर लें, क्या पता ख्वाबों में गुजरा हुआ कल मिल जाए। जीवन में एक सितारा था, माना वो बेहद प्यारा था, वह डूब गया तो डूब गया। अंबर के आनंद को देखो, कितने इसके तारे टूटे, कितने इसके प्यारे छूटे, जो छूट गए फिर कहाँ मिले, पर बोलो टूटे तारों पर कब अंबर शोक मनाता है, जो बीत गई सो बात गई। Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में आप क्या देखने वाले हैं वो आपको थोड़ा सा अंदाज़ा मिल गया होगा। ये जो मैंने एक कोट्स बोला, एक लाइन बोला, वो बहुत ज़्यादा ही आ, मुझे अच्छा लगा था, तो मैंने सोचा कि इस फेयरवेल के वीडियो में मैं इसे इंक्लूड कर दूँ। तो ये फ़िलहाल देखें तो ये हमारा फेयरवेल है जो कि हमारे जूनियर्स ने हमारे लिए ऑर्गेनाइज़ किया है। जैसे हमने अपने सीनियर्स को फेयरवेल दिया, अपने juniors को फ्रेशर दिया, उसी तरीके से हमारे उम्मीदों अनुसार हमारे juniors ने भी हमें फेयरवेल दिया। तो ये हमारे प्यारे juniors के द्वारा फेयरवेल ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें उन्होंने बहुत ही अच्छे से अरेंजमेंट कर रखी थी। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग आए थे तो जैसा welcome हुआ करता था वैसे हुआ। उसके बाद यहाँ पे जो है सभी को गेम वगैरह और फिर जो भी प्रोग्राम्स था वो करना पड़ा। तो यहाँ पे पहले तो कुछ डांस वगैरह थे जो कि लगभग सारे लोगों को डांस करना ही पड़ा था, juniors के साथ, सीनियर्स के साथ या फिर हमारे एक दूसरे के साथ, ठीक है। तो इस तरीके से डांस वगैरह किया गया, फिर गेम हुआ बैलून वाला। तो इस तरीके से आप जो है सारे डांस को एक एक करके देख सकते हैं, क्योंकि लगभग मैंने सारे वीडियोस के छोटे छोटे क्लिप जो है इस वीडियो में ऐड कर रखा है। तो आपको जो है अच्छा लगेगा देखकर ये सारी वीडियोस में जो भी क्लिप्स हैं छोटे छोटे डांस की वीडियो की। तो आप लोग वीडियो में अंत तक जुड़े रहिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिए कि आपको सबसे अच्छा डांस किसका लगा। तो वैसे फेयरवेल पे बात करें तो फेयरवेल बेहद ही अच्छा मोमेंट होता है और कहें तो एक दुखद मोमेंट भी होता है। यानी कि आप जो हैं अपनी तीन साल, चार साल, जितने साल का आपका कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का टाइम है, कोई ट्रेनिंग करते हैं कोई कॉलेज में, या फिर आप जो है कोई स्कूल में ही पढ़ रहे हैं, कॉलेज में पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटी में, तो हर जगह पे आपको फ्रेशर फेयरवेल की फ़ील आती है। अगर आप पहली बार जा रहे हैं तो फ्रेशर की तरह जा रहे हैं, वहाँ से निकल रहे हैं तो आप फेयरवेल की तरह, यानी फेयरवेल आपको दिया जाएगा। तो ये जो होती हैं ये बहुत दिनों की याद जुड़ी होती है और आप उस जगह को छोड़ के जा रहे होते हैं और वो जो भी आपका कॉलेज टाइम था वो आपका ख़त्म हो रहा होता है, तो दुख तो होता है। और इसके बाद एक ऐसी लाइफ की शुरुआत होती है जिसमें बहुत स्ट्रगल होता है। यानी कि अब हमारा जो है मेडिकल पीरियड ख़त्म हो गया, ट्रेनिंग ख़त्म हो गई, लेकिन इसके बाद जो टेंशन था वो अलग ही था, अलग लेवल का है। जॉब्स के लिए क्या आगे करना है और भी कोई कोर्स करना क्या, तो अलग अलग तरह की टेंशन और अलग अलग तरह की चीज़ें थी।
लेकिन फेयरवेल एक ऐसा मोमेंट था जिसमें एक और दुख ये था कि हम लोग सारे फ्रेंड्स सारे एक दूसरे से बिछड़ रहे थे। हमने जितने साल भी एक साथ बिताया, बहुत ज़्यादा ही मेमोरी थी एक साथ और बहुत ही पॉजिटिव वे में सब थे और एक दूसरे को कोऑपरेट किए थे। जिसको जैसा ज़रूरत हुआ वैसा एक दूसरे को कोऑपरेट किए, लड़ाई झगड़ा जो भी था मतलब एक अलग ही मेमोरी अलग लेवल का था। एक दूसरे को सपोर्ट करना छोटे छोटे बातों पे झगड़ना छोटे छोटे बातों पे एक दूसरे को सपोर्ट करना, पढ़ाई से लेके हर एक चीज़ में एक दूसरे को सभी ने सपोर्ट किया। और ये लास्ट मोमेंट था जिसमें सब बहुत ज़्यादा ही दुखी भी थे एक दूसरे से बिछड़ने के लिए और यहाँ पे सब एंजॉय भी कर रहे थे क्योंकि लास्ट टाइम था यहाँ पे। ये यहाँ पे ये हमारे मिस्टर और मिस फेयरवेल थी और ये जो बैलून का गेम था वो मैंने इंक्लूड नहीं किया था क्योंकि बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रखे थे हम लोग। तो इस तरीके से जो हमारा समय था कॉलेज का और ये जो फेयरवेल का प्रोग्राम था वो बहुत जल्दी जल्दी बीत गया और हमें उस टाइम का ऐसा फील ही नहीं हुआ कि हाँ कितना जल्दी बीत गया। तो इस तरीके से ये देखिए हमारा फेयरवेल था और इसमें मिस्टर मिस फेयरवेल का चुनाव हो गया था। अब केक कटिंग का टाइम था तो केक कटिंग के बाद फिर वही खाना पीना डिनर करके सबको जाना था। तो यहाँ पे हमारे सारे ट्यूटर्स हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर मैम हैं और हस्बैंड हैं उनके, और भी बहुत सारे थे गेस्ट हमारे ट्यूटर्स हैं जिसमें हमारे सर मैम हैं। तो सभी ने बहुत ही अच्छे से हमें कोऑपरेट किया पूरे कॉलेज टाइम में। और कुछ अच्छी बुरी यादें यहाँ पे कॉलेज से जुड़ी हैं जिसको आज भूल के हम लोग अपनी नई नई ज़िंदगी की शुरुआत करेंगे। तो इसी तरीके से वीडियो को एंड करते हैं। Thank you for watching my video.